दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Saudi Arabia की। आपने भी हाल ही में देखा था कि जो जुवेनाइल माइनर होते हैं, इनके लिए पहले जो सजा के प्रावधान में death penalty को भी शामिल किया गया था, मतलब मृत्युदंड को। तो राइट नाउ अभी Saudi Arabia ने कुछ अपने कानून में जो है संशोधन किया है और अब फाइनली आने वाले दिनों से जो भी Saudi Arabia में अगर कोई माइनर कन्विक्टेड होगा तो उसके लिए एटलीस्ट अब जो है death penalty इसका प्रावधान नहीं रखा जाएगा। तो मतलब ये कहा जाए कि नाबालिग जो है इनके ऊपर मृत्युदंड की पूरी तरीके से रोक लगा दी गई है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, Saudi Arabia जो कि कठोर सज़ा देने के लिए काफ़ी बड़े लेवल पर जाना जाता है और इसी के चलते जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल फोरम है, वहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी देखने को मिलता है। तो मैं आपको इस वीडियो लेक्चर में और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा Saudi Arabia के बारे में। सो राइट now जो बड़ी न्यूज़ है वो ये है कि Saudi Arabia ने अभी जो death penalty minors के लिए दी जाती थी, अगर वो किसी अपराध में, ऐसे अपराध में लिप्त पाए जाते थे तो इनको जो सज़ा देने में death penalty का भी प्रोविज़न था, लेकिन राइट नाउ अब इसको एंड कर दिया गया है। और थोड़े समय पहले आपने ये भी देखा था कि जो flogging है इसको भी एबोलिश जो है कर दिया गया था। flogging का मतलब होता है कोड़े मारने की सज़ा या फिर बेल्ट से मारने की सज़ा। तो जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि ये एक कन्विक्टेड पर्सन है, इसके लिए जो सज़ा का प्रावधान है इसमें लेसेस मतलब कोड़े मारने की सज़ा जो है ये इसमें दी गई है। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सारी चीज़ें जो यूएनएचआरसी है वो काफ़ी टाइम से इसको क्रिटिसिज्म कर रहा था, मतलब यूनाइटेड नेशंस का जो ह्यूमन राइट commission है वो इसके बारे में काफ़ी टाइम से जो है चर्चा में था और Saudi Arabia से कांटेक्ट में था कि इन सब चीज़ों को धीरे धीरे ख़त्म किया जाए। और अब हम 21वीं सदी में जी रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अब इन्हीं सारी चीज़ों के चलते Saudi Arabia ने जो minors हैं इन पर death penalty ये हटा दिया और कुछ समय पहले इन्होंने कोड़े मारने की जो सज़ा दी जाती थी उसको भी दोस्तों समाप्त कर दिया था, क्योंकि इनका जो मानवाधिकार रिकॉर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा आलोचनात्मक रहा है। एक चीज़ आपको और समझना पड़ेगा कि जो Saudi Arabia में जो मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं इनका नाम है अबद अलावद। ओके, ये ह्यूमन राइट commission के प्रेसिडेंट हैं। इन्होंने एक प्रेस रिलीज नोट में स्टेटमेंट में कहा, सेटिंग अ रॉयल डिक्री, मतलब कि एक शाही फरमान का हवाला देते हुए अब जो death penalty है इसको हमने एलिमिनेट कर दिया है। जो भी माइनर अगर कन्विक्टेड होंगे पहले क्राइम्स में तो उनको दिया जाता था, लेकिन अब से जो है ये नहीं होगा। ओके, और एक बात इन्होंने और भी कही कि this is an important day for Saudi Arabia. ये जो है यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। ओके, तो ये भी आप नोट कर सकते हैं, जो ह्यूमन राइट commission है इसके प्रेसिडेंट हैं। और अब जो है मॉडर्न पीनल कोड की तरफ ये अपना मूव करेंगे। तो इन्होंने कहा है कि जो ये शाही फरमान है अब ये आने वाले दिनों में जो मॉडर्न पीनल कोड होंगे इनको जो आज के समय में जो सजाएं का प्रावधान है तो इनका हवाला देते हुए इन्होंने कहा कि अब इस तरीके के हम प्रोविज़न आने वाले दिनों में बनाएंगे। ओके, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जो United Nations human right commission है ये पहले से ही ये कहता है कि हम 21वीं सदी में जी रहे हैं और death penalty has no place in this era. Okay, लेकिन अगर हम Saudi Arabia की बात करें तो 2019 में ही एक लोगों को फांसी की सज़ा दी गई थी। और आप ये देखो कि उन्नीस सौ पचानवे से अगर आप बात करोगे तो लगभग एक सौ पचानवे लोग जो हैं ये हाईएस्ट थे। तो कहीं ना कहीं पर जो इनका execution का जो आंकड़े हैं वो दोस्तों दुनिया में काफ़ी ज़्यादा ऊपर रहे हैं। और अभी इस 2020 की बात करें तो जनवरी में ही 12 लोगों को, लगभग जनवरी से अब तक 12 लोगों को execution में रखा गया है। तो कहीं ना कहीं पर इन आंकड़ों के बाद थोड़ी सी संख्या में कमी आएगी, क्योंकि एटलीस्ट जो माइनर होंगे, जो जुवेनाइल होंगे, इनके लिए जो है नहीं रखा जाएगा। तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि अब जो है इनके लिए सज़ा का क्या प्रावधान है। तो जो नया आदेश आया है, अगर कोई भी व्यक्ति जिसे अपराध के लिए मौत की सज़ा मिली है और वह नाबालिग है तो उसे अब फांसी की सज़ा नहीं मिलेगी। और इसके साथ ही नाबालिग अपराधी जो जुवेनाइल होगा इसको 10 वर्ष से अधिक की जेल की सज़ा नहीं दी जाएगी, ऐसा इन्होंने अपने शाही फरमान के थ्रू बताया है। ओके, एक दोस्तों किस्सा आप सभी को यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा। Saudi Arabia में एक ब्लॉगर हैं जिनका नाम है रईफ बदाबी। तो ये रईफ बदाबी की अगर आपने कहानी सुनी होगी तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रही है। इसके कारण Saudi Arabia को बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी देखने को दोस्तों मिला। 2014 में बेसिकली इनके लिए 10 साल की सज़ा और 1000 कोड़े मारने का फरमान जो है सऊदी अरब के द्वारा जारी किया गया था, जो वहाँ की सरकार थी। तो ऐसा इसलिए कहा गया था क्योंकि इन्होंने अपनी ब्लॉग, अपनी वेबसाइट पर कुछ बातें लिखी जो कि सरकार को रास नहीं आई और उन्होंने हवाला दिया कि आपने इस्लाम की इंसल्ट की है और इसी के चलते इनको इस भारी भरकम सज़ा से जूझना पड़ा। तो कहीं ना कहीं पर जो कहानी वो इस प्रकार है दोस्तों, 2012 में इनको अरेस्ट किया गया और इनके ऊपर चार्जेस लगाए गए insulting Islam through electronic channels, मतलब कि इन्होंने अपने ब्लॉग पर कुछ बातें लिखी। और 2013 में इनको कन्विक्टेड ठहराया गया सेवरल चार्जेस में और इनको 7 साल की सज़ा और 600 कोड़े मारने का फरमान जो है वो जारी किया। लेकिन बाद में 2014 में जो इनकी जो सेंटेंस थी इसको इंक्रीज कर दिया गया और 10 साल एज अ प्रिजन और 1000 जो है कोड़े और साथ में फाइन, ये तीन चीज़ें दोस्तों ऐड कर दी गई। तो इसके बाद जो इंटरनेशनल मीडिया है, इंटरनेशनल कम्युनिटी है, कहीं ना कहीं पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म जो है Saudi Arabia को देखने को मिला। और जो United Nations human right commission है इसने भी कहा कि ये जो इन्होंने किया है ये इनके जो फ्रीडम ऑफ स्पीच इसके अंतर्गत आता है और ये अपराध की श्रेणी में नहीं है। तो कहीं ना कहीं पर अब आने वाले दिनों में जो Saudi Arabia है वहाँ के जो कानून है वो थोड़े से तो जो है मॉडर्न एरा की ओर मूव कर रहे हैं और राइट now अब वहाँ पर इस तरीके के execution और जो कोड़े मारने के फरमान है इसको दोस्तों ख़त्म कर दिया गया है। एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे तो Current Affairs अगर वहाँ पर आता है तो आपसे प्रश्न कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा कि अप्रैल 2020 में अभी वो कौन सा खाड़ी देश है जिसने नाबालिगों द्वारा किए गए अपराधों के लिए मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा सऊदी अरब ने ऐसा फरमान जारी करके इस तरीके के लॉ को अभी अमेंड किया है। ओके, और सऊदी अरब की बात करें तो यहाँ की जो कैपिटल है, राजधानी है, वो है रियाद और करेंसी यहाँ पर चलती है सऊदी रियाल और किंग यहाँ के हैं सलमान और क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान।
आई होप दोस्तों आपको ये लेसन समझ में आया होगा और मैं आशा करता हूँ कि आप इस वीडियो को शेयर जरूर करेंगे। अगर आप किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके जरूर अपना वो टॉपिक हमें सुझाएं और हम आने वाले दिनों में इस तरीके के और भी लेसन्स लेकर आएंगे। मेरा मेन यही एम है दोस्तों कि आपके पास जो Current Affairs है इसकी वाइड रेंज ऑफ नॉलेज भी मिले और देश दुनिया में क्या हो रहा है, जो ऐसे मुद्दे जो आपके इंटरव्यू और आपकी पढ़ाई के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं, तो इनको मैं आपके संज्ञान में ज़रूर लाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और आई होप आपको ये लेसन समझ में आया होगा, तो आप अपने कमेंट जरूर दें और साथ में जो 2020 के इंपॉर्टेंट बर्निंग टॉपिक हैं इनकी लिस्ट यहाँ पर दे रहा हूँ, ये भी देख लें और आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे रेगुलर अपडेट मिलते रहें। और आई होप आप इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। Thank you guys, have a good day to all of you once again.